Friends, welcome to MyTetClass. Friends, आज हम देखेंगे पर्यावरण अध्ययन प्रैक्टिस सेट एक। अभी तक हमने पर्यावरण अध्ययन में तीन टॉपिक कंप्लीट किए हैं। कौन-कौन से हैं वो? परिवार है, आश्रय है, भोजन, स्वास्थ्य एवं स्वच्छता है। पेड़ और पौधे यानी कि जो चौथा टॉपिक है वो हमारा चल रहा है। तो जो तीन टॉपिक अभी तक कंप्लीट हुए हैं उनसे रिलेटेड हम यहाँ पे प्रैक्टिस कर लेंगे। यहाँ पे हमने लगभग तीस प्रश्न लिए हैं जो आपके इन तीन टॉपिक से उठाए गए हैं। एक दुक्का प्रश्न ऐसे भी हैं जो ज़रूरी होते हैं, उन्हें बीच में डाल दिया जाता है। पहला प्रश्न है यहाँ पे, समाज की सर्वप्रथम सूक्ष्म इकाई होती है तो वो होता है परिवार। समाज कैसे बना है? प्रत्येक व्यक्ति से, और व्यक्ति का वजूद परिवार से है, तो इसलिए कहा जा रहा है कि जो समाज की सबसे सूक्ष्म इकाई है वो है परिवार। दूसरा प्रश्न है कि पौधे अपने खाद्य निर्माण प्रक्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि सी ओ टू गैस वायुमंडल से लेते और बदले में जीवधारियों को सांस लेने के लिए खाली स्थान दिया है, मुक्त करते हैं। तो क्या करते हैं, जो पेड़ पौधे हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन गैस को छोड़ते हैं। तीसरा प्रश्न देखिए, तीसरा प्रश्न है यहाँ पर कि भारत का पर्यावरण शिक्षा केंद्र कहाँ स्थित है? तो भारत का जो शिक्षा केंद्र, पर्यावरण संबंधी शिक्षा केंद्र है वो आपका अहमदाबाद यानी कि गुजरात में अवस्थित है। चौथा प्रश्न है कि विश्व वन्य जीव कोष द्वारा प्रतीक के रूप में किस पशु को पशु को लिया गया है? तो वह है पांडा, ज्वाइंट पांडा को लिया गया है, उसके प्रतीक के रूप में यहाँ पे सिर्फ पांडा शब्द दिया है। पांचवा प्रश्न है कि सर्वाधिक ओजोन क्षयकारी गैस कौन सी है, यानी कि ओजोन को सबसे ज्यादा प्रभावित करने वाली गैस कौन सी है? तो वो सी एफ सी है, यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन। छठा प्रश्न देखिए, छठा प्रश्न, किसी जीव द्वारा पोषक तत्वों का सेवन और उनके उपयोग की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इस प्रक्रिया को पोषक कहते हैं, क्योंकि पोषण के माध्यम से ही इंसान का पोषक होता है, तो क्या कहलाएगा ये? पोषक कहलाता है। सातवां प्रश्न देखिए, सातवां प्रश्न यहाँ पर है कि शरीर में भोजन ग्रहण करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? भोजन को ग्रहण करना यानी कि अंदर लेना, तो क्या कहलाता है? अंतःग्रहण कहलाता है भोजन को ग्रहण करना। आठवां प्रश्न, कौन सा विटामिन घाव भरने में सहायक होता है? तो विटामिन सी घाव भरने में सहायक होता है। नौवां प्रश्न है कि मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? तो मानव शरीर की जो सबसे लंबी हड्डी है वो जांघ। देखिए उरु शब्द है, उरु मीन्स होता है जांघ, उरु अस्थि यानी कि जांघ की हड्डी जिसे हम इंग्लिश में फीमर कहते हैं। दसवां प्रश्न देखिए, दसवां प्रश्न है यहाँ पर, मानव शरीर का सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कान की हड्डी होती है जिसे हम स्टेपिज भी कहते हैं। ग्यारहवां प्रश्न है कि किस विटामिन की कमी से रात्रि का अंधापन होता है? तो विटामिन ए की वजह से क्या होता है, रतौंधी होता है। रतौंधी में रात को कम दिखाई देना या न दिखाई देना कहलाता है रतौंधी। तो इसमें रात्रि का अंधापन मतलब रतौंधी रोग किसकी कमी से है? विटामिन ए की कमी से।
बारहवां प्रश्न देखिए, मानव शरीर में पानी की मात्रा कितनी होती है? वो सत्तर से पचहत्तर प्रतिशत होती है। देखिए ये प्रश्न ऐसा थोड़ा सा विवादित हो सकता है, आपके ऑप्शंस जैसे होंगे आप उसके अकॉर्डिंग चलेंगे वहां पर। तेरहवां प्रश्न देखिए, तेरहवां प्रश्न है यहाँ पर, मानव शरीर में मुख्य ग्रंथि यानी कि मास्टर ग्लैंड कौन सी है? तो वो पिट्यूटरी ग्रंथि है जो पूरे बॉडी को कंट्रोल करती है। वहीं पे प्रश्न चौदहवां देखें तो विटामिन ए का रासायनिक क्या है? तो विटामिन ए का जो रासायनिक नाम है वो रेटिनॉल है। पंद्रहवां प्रश्न देखिए, कौन सा विटामिन प्रतिरक्षा प्रदान करता है, यानी कि आपका जो शरीर है उस विटामिन की वजह से रोगों के लड़ने की क्षमता उसके अंदर होती है, तो वो है विटामिन ए। आगे देखिए सोलहवां प्रश्न यहाँ पर है, विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन बी का रासायनिक नाम थायमीन है। सत्रहवां प्रश्न देखिए, कौन सा विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाता है? तो विटामिन सी ऐसा है जो गर्म करने से नष्ट हो जाता है। अठारहवां प्रश्न देखिए, कौन सा विटामिन रक्त का थक्का बनाने में सहायक होता है? तो विटामिन के रक्त का थक्का बनाने में सहायक होता है, यानी कि आपके शरीर कहीं कट जाए तो खून बराबर बहता रहेगा। किसकी कमी से? विटामिन के की कमी से। अगर विटामिन के आपके शरीर में पर्याप्त मात्रा में है तो खून थोड़ी देर बाद रुक जाएगा। उन्नीसवां प्रश्न देखिए, कौन सा विटामिन शरीर में भंडारित नहीं होता? तो वो विटामिन डी है जो शरीर में भंडारित नहीं होता। बीसवां प्रश्न है कि विटामिन डी का सर्वोत्तम स्रोत कौन है? तो विटामिन डी का जो सबसे सुपरहिट स्रोत है वो सूर्य का प्रकाश है। इक्कीसवां प्रश्न यहाँ पे दिया है, किसने कहा है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है? तो ये अरस्तु ने कहा है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। बाईसवां प्रश्न देखिए, सामाजिक जीवन की प्रथम पाठशाला कहलाता है, कौन कहलाता है? तो सामाजिक जीवन की जो प्रथम पाठशाला है वो परिवार कहलाता है, क्योंकि परिवार के माध्यम से बच्चे का समाजीकरण सबसे पहले स्टार्ट होता है। तेईसवां प्रश्न देखिए, चल फिर घर के उदाहरण है। चल फिर घर तो क्या है? टेंट हाउस और जो हाउस बोट है तो होते हैं आपके, वो चल फिर घर के उदाहरण है। आगे देखिए चौबीसवां प्रश्न, चौबीसवां है कि हमारा शरीर किस विटामिन का संश्लेषण कर सकता है? तो हमारा शरीर विटामिन डी और के का संश्लेषण कर सकता है। पच्चीसवां है, भोजन के मुख्य अवयव कितने हैं? तो भोजन के कुल सात मुख्य अवयव हैं, जिसमें आपका कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, विटामिन, खनिज, रेशे, जिसमें आपका मोटा चारा, मोटे अनाज आते हैं। छब्बीसवां प्रश्न है कि समुद्री शैवाल किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? तो वह आयोडीन का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है। सत्ताईसवां है कि विटामिन सी की कमी से होने वाली बीमारी कौन सी है? तो वो स्कर्वी है। अट्ठाईसवां प्रश्न है कि बर्फ के मकान में रहते हैं, जो बर्फ के मकान बनाते हैं उसे, उस मकान को क्या कहते हैं? तो उस मकान को इग्लू कहते हैं, और इन बर्फ के मकानों में जो लोग रहते हैं उन्हें एस्किमो कहते हैं। आज का ये लास्ट दो प्रश्न हैं। देखिए यहाँ पर उनतीसवां प्रश्न है, मातृवंशीय परिवार पाए जाते हैं, किस जनजातियों में पाए जाते हैं? वो तो गारो खासी की जनजातियों में मातृवंशीय परिवार जा, पाए जाते हैं। और तीसरा प्रश्न है कि जंतुओं द्वारा प्राप्त वसाएं होती हैं, जंतुओं द्वारा जो प्राप्त वसाएं होती हैं वो अर्ध ठोस होती हैं। वहाँ प्राकृतिक द्वारा जो हमें वसाएं प्राप्त होती हैं वो लिक्विड होती हैं, जिन्हें हम तेल के रूप में जानते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए केवल इतना ही। कैसे लगे आपको ये प्रश्न एक बार कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।